नमस्कार किसन भाईयो सावलिया नर्सी बराडा में आपका स्वागत है किसन भाईयो आज जो आप देख रहे हैं यह पपिता का बगीचा हमने गुनिश अप्रिल को लगाया था गाउं बराडा में और यह सावलिया फलोद्यान बराडा के द्वारा लगाया गया है और मेरा कनहिया दास बेरागी है दर्सको अगर वीडियो चालू करने से पहले मैं आपको यदि आप इस चैनल पर नए हैं तो आप इसको सब्सक्राइब कर दीजिए और बेल आइकन को दबा दीजिए तो किसन भाईयो आप कोटा से आये हैं और आपका पूरा नाम बता दीजिए ए एक पेड़ पर कम से कम से एक कुंटल तक के पोधे माल हमको दिख रहा है इसमें जी आप किस उद्देश से यहां है हमारा में उद्देश यहां पर पोधो को देखना है और यहां पर जो अपने नर्सरी तयार होती है जी वहां से पोध लेना है तो हम बुक कराना चाते है किसान भाईयों मैं आपको कहना चाहूँगा कि जो भी किसान भाई पपिता की खेती करना चाहता है तो वह एक बार जिस नर्सरी से पोधे लें तो पहले उस नर्सरी से यह जानकरी ले कि आपने पिछली बार बगीजे कहां लगा है उन बगीजो को आप देखें यदि आप स्कसाल में आप साल में प्वैयच से आपने स्क्राइब कुछ नर्शिर से पोदे लैं अझेतानों लैं तो इसमें यह खोद किसान कर आप कुसाला जी पाटिदा यह इनका बगीजा का कर द works रेक लिए रेटो देख सकते हैं आप और में उदें भूमा दें tienes आप पूरे बगजाग देखते हैं कितना फल लगाओ है इसमें दोस्तों ये जो पोदा देख रहे हैं आप ये केवल आट मेने का पोदा है और इसमें फल की तुड़ाई चल रही है अभी पिछले एक मेने से चल रही है लगबग इसमें कम से कम 25 या 35 कॉंडल पपिता तूट होती जाती है और ये प्रोसेस लगबग पांच मेने तक चलती रहती है तो किसान भाई ये पपिताई खेती जो आज के समय में बहुत ही अच्छी खेती है इसमें कम समय में आप ज्यादा लागत ज्यादा मुनाफ़ा ले सकते हैं और ये जो एक बार बता देता हूं कि जो पपिताई खेती करते हैं तो आप मार्च और पंदर अप्रेल से पहले पहले ही पोदा लगाए उसके बाद पोदे न लगाए और जो भी किसान भाई पपिताई खेती करना चाहता है वो एक बार सावलिया फलोद्यान बराडा के से एक बार संपर करें ताकि आपको अधिक स एक मिखाली करने के लिए आपको हमसे पोदेल लेने के लिए आप पुरिजान का है लेने आया है है याप धन्यवाद दन्यवाद याए करत दंद लिंदर करहें दाना गाए याई